सावनेर में हितज्योति फाउंडेशन पुलिस और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने मानवता की मिसाल पेश की। हितज्योति फाउंडेशन ने बेसहारा बुजुर्ग का अंतिम संस्कार करवाया।
मृत बुजुर्ग व्यक्ति कौन थे, कहां से आए, निसंतान थे या नहीं, इसका तो किसी को कुछ पता नहीं। वो बीते 28 तारीख को सावनेर के भालेराव हाई स्कूल के सामने पड़े हुए स्कूल के शिक्षकों को दिखाई दिए। तेज बारिश में लाचार बेबस बुजुर्ग व्यक्ति ना चल पा रहे थे, ना वहां सो सकते थे। यह देख स्कूल के लोगों ने उन्हें बारिश से बचने के लिए छतरी और खाने के लिए भोजन दिया। लेकिन एक दिन के सेवा के बाद उनका क्या होगा, ये सोचकर स्कूल की प्रोफेसर डॉक्टर अमिता वाटकर त्रिवेदी ने हितज्योति फाउंडेशन सावनेर के संचालक हितेश बंसोड़ को सूचित कर बुलाया। हितेश उन बुजुर्ग व्यक्ति को अपने घर ले गए, वहां उनको नहलाया, उन्हें खाना खिलाया। उसके बाद हितेश बंसोड़ बुजुर्ग व्यक्ति को आश्रम में भर्ती करवाने के लिए बुट्टी बोरी के प्रयाग डोंगरे इनके साथ फाउंडेशन में ले गए। वहां बुजुर्ग व्यक्ति को भर्ती करने से उन्होंने असमर्थता दर्शाई। इसके बाद हितेश बंसोड़ उन्हें अपने घर ले आए और अपने घर पर ही उनकी सेवा करने लगे। सोशल मीडिया के माध्यम से बुजुर्ग व्यक्ति के परिवार को ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन उनके बारे में कुछ पता नहीं चल पाया। शनिवार की रात 11 बजे वे मृत अवस्था में दिखाई दिए। सावनेर पुलिस को सूचित करने के बाद उनका पोस्टमार्टम किया गया। मृत बुजुर्ग व्यक्ति चूंकि वृद्ध और निसंतान थे, इसलिए ग्राम के किसी भी अन्य व्यक्ति द्वारा उनका दाह संस्कार किया गया। हितेश बंसोड़, डॉक्टर संकेत वाड़ोकर, पुलिस निरीक्षक Maruti Mulak, police sub inspector Priyanka Gedam, police हवलदार संजय शिंदे, पुलिस नायक मानिक शेरे, घनश्याम तुर्के, रजत रुशिया, राजा फुले, शिवा मोरे, सूरज शेलकर, मोनू वीरखरे, आयुष त्रिवेदी, नगर परिषद कर्मचारी लाला समुद्रे और एक रुपए डोनेट ग्रुप nagpur, इन लोगों ने मानवीय छवि का परिचय देते हुए शव के अंतिम संस्कार के लिए व्यवस्था कराकर शव को सावनेर में ही पूरे विधि विधान से शव का दाह संस्कार संपन्न किया। इनके सराहनीय काम के प्रकाश में आने के बाद हर कोई इनकी प्रशंसा कर रहा है। सभी जनपद वासियों द्वारा इस कार्य की खूब प्रशंसा की जा रही है। पूरे सावनेर इलाके में इन लोगों की भूमिका का गुणगान हो रहा है। लोग यह भी कह रहे हैं कि ऐसी मानवता कभी नहीं देखी। बताया जा रहा है कि मृत बुजुर्ग व्यक्ति को शायद किसी ने रात के अंधेरे में सावनेर के स्कूल के पास कोई छोड़ के चला गया। वो ना चल सकते थे, ना ठीक से सो सकते थे। मरने के हालात में उन्हें छोड़कर चले गए। INBCN NEWS के लिए सावनेर से अरुण महाजन की रिपोर्ट।